नमस्कार, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में जातिगत जनगणना को लेकर लगातार बवाल हो रहा है। दोनों पक्षों और विपक्षों की तरफ से बयानबाजी हो रही है। इसी बीच आज नीरज बबलू का एक बयान आया है। उनका साफ तौर पर कहना है कि जातिगत जनगणना नहीं, जनसंख्या नियंत्रण कानून होना चाहिए। हमारे साथ बात करने के लिए Congress के प्रवक्ता राजेश राठौर हैं, इनसे जानते हैं कि क्या कुछ है। सर, नीरज बबलू का बयान आया है, उनका साफ तौर पर कहना है कि जातिगत जनगणना जरूरी नहीं है, जनसंख्या नियंत्रण ज्यादा जरूरी है और अगर जनसंख्या नियंत्रण नहीं होगा तो तालिबान जैसी स्थिति भारत में आ जाएगी। इस पर क्या कहें?
दो बातें आई हैं कि तालिबान का नाम भारतीय जनता पार्टी के किसी सदस्य के जुबान पे तो आया। पिछले एक डेढ़ सप्ताह से तालिबान काबुल तक चला गया। अब प्रधानमंत्री अभी तक बोल नहीं पा रहे थे, जबकि विदेश नीति पर प्रधानमंत्री बार बार बोलते थे। चलिए प्रधानमंत्री नहीं बोले, कम से कम bihar के कोई लोग तालिबान के बारे में कुछ तो बोले, उदाहरण तो दिए। लेकिन तालिबान के उदाहरण bihar में क्यों दे रहे हैं? इसलिए कि उनको पता नहीं है, ज्ञान का अभाव है भारतीय जनता पार्टी में। कम से कम दूसरे के बात नहीं, Congress पार्टी के बात नहीं, जे डी यू के बात नहीं, दूसरे दलों की बात नहीं, कम से कम अपने प्रधानमंत्री जो हैं वो जो कुछ जारी करते हैं वो तो ठीक से पढ़ लिया करें, तो उनको प्राप्त ज्ञान प्राप्त हो जाएगा। जनसंख्या नियंत्रण नहीं है वो उनको कैसे पता? अभी भारत सरकार जो रिपोर्ट जारी की है उस रिपोर्ट में कहा गया है कि टू पॉइंट टू अगर फर्टिलिटी रेट आ जाता है तो, और आर सी पी सिंह यहाँ आते हैं तो कहे जाति आधारित जनगणना की आवश्यकता नहीं है। तो पहले वो अपने दल के स्टैंड को तो क्लियर कर लें, तब दूसरी की बात करें। अगर इनका स्टैंड साफ है कि जाति आधारित जनगणना होनी चाहिए और इसमें जो विरोध करता है तो उसके साथ ही क्यों रहते हैं? क्योंकि इन्हें सत्ता प्यारा है, जनता नहीं। तो पहले उपेंद्र कुशवाहा जी मुख्यमंत्री जी से बात कर लें, आर सी पी सिंह जी से बात कर लें, ललन सिंह जी से बात कर लें कि क्या जे डी यू जाति आधारित जनगणना चाहती है? अगर चाहती है तो फिर स्टैंड साफ नहीं, क्यों नहीं? अगर चाहती है तो भारतीय जनता पार्टी अगर साथ देती है तो साथ रहे, खिलाफ है तो छोड़ दे। लेकिन ये छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि ये जनता के कारण नहीं आए हैं, ये कुर्सी के कारण आए हैं। कुर्सी पकड़ है नीतीश कुमार जी।
एक आखिरी सवाल, नीरज बबलू का कहना है कि जिस तरीके से जनता दरबार और सहयोग कार्यक्रम जदयू और भाजपा चला रही है, विपक्ष को भी चलाना चाहिए, वो भी जनप्रतिनिधित्व हैं और वो उनका साफ तौर पर कहना है कि हम विपक्ष के कार्यों को नहीं करेंगे।
अभी कैसे समझाएं उनको कि संविधान पक्ष और विपक्ष के लिए नहीं बना है, संविधान भारत के नागरिक के लिए बना है। और सरकारें जो बनती हैं वो पक्ष विपक्ष के लिए नहीं बनती है, आवाम के लिए बनती है, भले ही किसी एक दल के जीत के आए हों। तो इस बार तो आधा से अधिक मत सरकार के खिलाफ गया है, महागठबंधन को मिला है या निर्दलीय को मिला है जो सरकार में नहीं है।
ए एम आई सरकार में नहीं है, तो क्या हम ये मान लें कि आधे से अधिक जनता के एक लोग काम नहीं करेंगे? हमको लगता है कि माननीय न्यायालय को भी संज्ञान लेना चाहिए कि एक मंत्री की हैसियत से कोई आदमी ये बोल रहे हो कि जो हमको वोट नहीं दिया उसका हम काम नहीं करेंगे, ये तो संविधान के उल्लंघन है, संविधान के धाराओं का उल्लंघन है। ऐसी स्थिति में सरकार समझते हैं कि माननीय न्यायालय भी कोई संज्ञान लेंगे, ऐसे लोगों पर कार्रवाई होगी जो मंत्री पद पर शपथ लेते हैं वो लोग कि राग द्वेष के बिना हम काम करेंगे, वो ये बात कह रहे हैं। तो इसलिए भाजपा की और नीतीश जी की असलियत खुल गई। रहा जनता दरबार का, तो जनता दरबार सरकार में है, क्यों लगा रहे हैं मंत्री जी? वो कहेंगे मंत्रालय में बैठ के काम किए होते तो जनता दरबार की जरूरत नहीं होती। ऐसा दरबार है जिसमें जनता ही नहीं है, लेकिन विपक्ष जनता के द्वार जाती है, जनता के दरबार नहीं लगाती है। हम लोग जनता के द्वार जाते हैं, उनका दुख सुख पूछते हैं, उनके लिए आंदोलन करते हैं, लड़ाई लड़ते हैं, या कोरोना काल हो या बाढ़ हो। कहाँ था पक्ष? जनता को अपने दरबार में बुला रहे हैं, वो आने को तैयार नहीं है। तो जो समझ गई है जनता कि सरकार में रह के काम नहीं कर रहे हैं तो यहाँ खाना पूर्ति कर रहे हैं, तो जिस सरकारें से उम्मीद नहीं है तो उसके पार्टी से क्या उम्मीद रहेगा?
तो ये थे हमारे साथ Congress के प्रवक्ता राजेश राठौर, जिन्होंने जातिगत जनगणना और जनसंख्या नियंत्रण कानून पर बखूबी से बात की और बेबाक बयान दिया। और भी अपडेट्स देंगे, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।